हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma G.k with akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। एमपीपीएससी प्रीलिम्स 2023 के लिए जो हमारी एल सीरीज़ चल रही थी लगभग 12000 एमसीक्यू की, उसका हम आज 18वां भाग करने वाले हैं। इसके पहले हम इसके 17 भाग कर चुके हैं, नहीं देखे हैं तो ये इसकी प्लेलिस्ट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो पूरे भाग देखिएगा। एक एक प्रश्न जिनके आपको यहीं से ही सारे प्रश्न देखने, एक एक प्रश्न ऐसे हैं जिनकी 100% आने की संभावना है। इन प्रश्नों को बहुत अच्छे से आप लोगों को कर लेना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इनके पहले के भाग जरूर देखिएगा ताकि आपको अंदाज़ा लग जाए कि क्वेश्चन का लेवल क्या है और किस तरह के प्रश्न आने हैं। ये जो प्रश्न है मेरे जो एमपीपीएससी प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज़ है 12000 एमसीक्यू की, उसका जो करंट अफेयर्स की बुकलेट आपको उसके साथ जो मिलती है उसमें से ये मैं प्रश्न करा रही हूँ। अगर आपने ले लिया हो तो आप वहाँ पर एक बार प्रैक्टिस, पहले मेरी वीडियो सुन के वहाँ प्रैक्टिस कर लीजिए। जिन्होंने नहीं लिया है वो परचेस कर सकते हैं। सॉफ्ट कॉपी हार्ड कॉपी दोनों में ही अवेलेबल है। सॉफ्ट कॉपी आपको तुरंत पीडीएफ के रूप में मिल जाएगी, हार्ड कॉपी आपके घर पर जाएगी जिसमें 8 से 10 वर्किंग डेज लग जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, फुटबॉल टूर्नामेंट डूरंड कप 2023 का खिताब किस टीम ने जीता है? सबसे पहले डूरंड कप के बारे में बता दूं कि डूरंड कप सबसे पुरानी फुटबॉल टूर्नामेंट प्रतियोगिता है। सबसे आपसे पूछा जाता है कि सबसे पुरानी प्रतियोगिता कौन सी है डूरंड की, सबसे पुरानी प्रतियोगिता कौन सी है फुटबॉल की, तो वो कौन सी है? डूरंड कप। याद रखिएगा डूरंड कप किससे संबंधित है, तो ये फुटबॉल से संबंधित है। क्वेश्चन है, फुटबॉल टूर्नामेंट डूरंड कप 2023 का खिताब किसने जीता? तो वर्तमान में जीता है Mohun Bagan football club. FC का मतलब होता है फुटबॉल क्लब। तो डूरंड कप 2023 किसने जीता है? मोहन बागान ने जीता है और ये इन्होंने 23 साल बाद जीता है। 23 साल बाद इन्होंने ये मोहन बागान ने डूरंड कप जीता है। और किसको हराया है इन्होंने, किसको फाइनल में हराकर इन्होंने ये डूरंड कप जीता है? तो ईस्ट बंगाल का जो फुटबॉल क्लब है उसको हराकर इन्होंने फुटबॉल टूर्नामेंट डूरंड कप जीता है। तो याद रखिएगा डूरंड कप प्रतियोगिता किसने जीती? मोहन बागान ने जीती। किसको हराकर जीती? East Bengal football cup club cup को सॉरी फुटबॉल क्लब को हराकर जीती। तो याद रखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। और डूरंड फुटबॉल टूर्नामेंट को डूरंड कप के नाम से जाना जाता है और ये वार्षिक घरेलू फुटबॉल प्रतियोगिता है। पहली बार ये 1888 में शिमला में आयोजित हुई थी। याद रखिएगा पहली बार ये कहाँ आयोजित हुई थी? 1888 में ये शिमला में आयोजित हुई थी। ये भी पूछ सकते हैं क्वेश्चन आपको स्टैटिक जीके के रूप में कि डूरंड कप प्रतियोगिता सबसे पहले कहाँ पर हुई थी? तो सबसे पहले शिमला में हुई थी। कब हुई थी? 1888 में हुई थी। घरेलू वार्षिक प्रतियोगिता है, 10 सदस्यों की, 10 सदस्यीय ये प्रतियोगिता है, तो ये याद रखिएगा। और सबसे पहले इसे जो रियासतें होती थी, विभिन्न विभागों के रेजिमेंट होते थे, उन्होंने सबसे पहले इसको जीता था। और ये एशिया की भी सबसे पुरानी फुटबॉल प्रतियोगिता है। अगला क्वेश्चन है, भारत की पहली गोरिल्ला ग्लास विनिर्माण सुविधा कहाँ स्थापित की जाएगी?
हरियाणा, कर्नाटक, तेलंगाना या राजस्थान। भारत की पहली गोरिल्ला ग्लास विनिर्माण सुविधा कहाँ स्थापित की जाएगी? तो ये तेलंगाना में स्थापित की जाएगी। कॉर्निंग इंक तेलंगाना में कंपनी है कॉर्निंग इंक, वहाँ पर ये स्थापित की जाएगी। और जो देश में इस तरह का निवेश करने वाला ये पहला ऐसा आ, कोई नवाचार है जिसमें इस तरह का निवेश किया जा रहा है। तो याद रखिएगा, गोरिल्ला ग्लास वैसे कहाँ बनाया जाता है, इसको कॉर्निंग बोलते हैं। तो ये बनाया जाता है संयुक्त राज्य अमेरिका, जापान और ताइवान में बनाया जा रहा है। भारत में ये पहली बार है कि तेलंगाना में इसका निर्माण किया जा रहा है। तो याद रखिएगा, भारत की पहली गोरिल्ला ग्लास विनिर्माण सुविधा कहाँ स्थापित की जाएगी? तेलंगाना में की जाएगी। गोरिल्ला ग्लास का जो आविष्कार हुआ था 1960 में कॉर्निंग ने किया था, इसलिए इसको बोला जाता है। कॉर्निंग ने इसको रासायनिक रूप से मजबूत ग्लास बनाने के लक्ष्य के साथ शुरू किया था, तो इसको याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, मिसेज यूनिवर्स इंडिया 2023 का खिताब किसने जीता? माधुरी पटले, श्वेता शारदे, प्रियान सेन या प्रवीणा अंजना। तो मिसेज यूनिवर्स इंडिया 2023 का खिताब किसने जीता है? माधुरी पटले ने जीता है और ये फिलीपींस में भारत को भी रिप्रेजेंट करेंगी। आगामी जो मिसेज यूनिवर्स प्रतियोगिता है उसमें भारत का प्रतिनिधित्व भी करेंगी, जो कि कहाँ पर है? जो कि फिलीपींस के मनीला में है। सीज इंडिया द्वारा ये प्रतियोगिता हुई थी मिसेज यूनिवर्स इंडिया। और ये जो माधुरी पटले हैं ये महाराष्ट्र की रहने वाली हैं। कहाँ की हैं? ये महाराष्ट्र की रहने वाली हैं Madhuri Patle. Mrs Universe India का खिताब इन्हीं ने जीता, तो याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, तैतालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? देखो, तैतालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन हुआ था जकार्ता में। जकार्ता जो कि इंडोनेशिया की कैपिटल है, यहाँ पे ये पाँच से सात सितंबर 2023 को आयोजित हुआ है। तो याद रखिएगा, तैतालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन कहाँ पे हुआ है? तैतालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन हुआ है जकार्ता में। आपसे पूछे कि चवालीसवां शिखर सम्मेलन कहाँ होगा, मतलब अगला अगला भी पता चल जाता है कि चवालीसवां शिखर सम्मेलन कहाँ होगा। तो तैतालीसवां होगा जो जकार्ता में हुआ, और जो चवालीसवां है वो लाओस में होगा। कहाँ पे होगा? लाओस में होगा, तो याद रखिएगा। अब हम अब हम बात करते हैं कि जो आसियान है वो है क्या। जो आसियान है वो है क्या, आसियान कंट्री है क्या?
देखिए जितने भी संगठन हैं उनके क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। आसियान को हम बोलते हैं A S E A N. ASEAN का मतलब होता है association of association of South East Nations, मतलब जितने भी दक्षिण के जो राष्ट्र आते हैं साउथ ईस्ट, मतलब जैसे कि ये पूरा विश्व है तो ये जो ये वाली जो कंट्री होंगी और ये वाली जो कंट्री होंगी, मतलब साउथ ईस्ट की जो कंट्री होंगी वो इस आसियान में आती हैं। इसमें दस सदस्य देश हैं और दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्र संघ या आसियान की स्थापना जो हुई थी उन्नीस सौ सड़सठ में हुई थी और कहाँ पे हुई थी? थाईलैंड का जो बैंकॉक है वहाँ पर इसकी स्थापना हुई थी। तो याद रखिएगा मुख्यालय कहाँ है? बैंकॉक में। स्थापना कब हुई थी आसियान की? उन्नीस सौ सड़सठ में हुई थी। अब 2023 का जो शिखर सम्मेलन है तेईस तैंतालीसवां कहाँ पे हुआ है? जकार्ता में हुआ है। और 2024 का कहाँ पे होगा? लाओस में होगा। ये सभी फैक्ट इसके याद रखिएगा। कब हुई थी इसकी स्थापना? उन्नीस सौ अड़सठ में हुई थी। वर्तमान में आसियान में कितने देश है? दस है, जिसमें Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand और वियतनाम का एक संगठन है। तो ये सभी चीज़ याद रखिएगा। Association of South East Asian Nation इसका फुल फॉर्म है। अगला है, किस देश के शोधकर्ताओं ने स्टेम कोशिकाओं से कृत्रिम मानव भ्रूण बनाया है? अमेरिका, जापान, ब्राजील या इजराइल? तो इजराइल, इजराइल की जो शोधकर्ता है उन्होंने एक स्टेम कोशिकाओं से एक उन्नत प्रकार का भ्रूण बनाया है। याद रखिएगा किसने बनाया है? कृत्रिम भ्रूण किसने तैयार किया है? इजराइल ने तैयार किया है। बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, इसके चांसेस हंड्रेड परसेंट है। बहुत ही अच्छी जो इन्होंने एक बहुत बड़ा एक टेक्निक है या बहुत बड़ी एक उपलब्धि हासिल की है, स्टेम कोशिकाओं से मानव का भ्रूण ही बना दिया है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और उन्होंने चूहों के स्टेम कोशिका से विश्व का पहला कृत्रिम, ये भी पूछ सकते हैं कि किससे बनाया है, तो चूहों की स्टेम कोशिकाओं से बनाया है। याद रखिएगा किस देश के शोधकर्ताओं ने स्टेम कोशिकाओं से कृत्रिम भ्रूण बनाया है, तो इजराइल के ने बनाया है। और किसके स्टेम कोशिकाओं से बनाया आपसे पूछे तो चूहे की स्टेम कोशिकाओं से बनाया है। और रह एक ये एक वैज्ञानिक उपलब्धि है और पशुओं को परीक्षण को समाप्त करने की ये कुंजी हो सकती है। स्टेम कोशिकाएं चूहे की क्या हो जाएंगी? वो कोशिकाएं जो किसी भी अंग या ऊतक में विकसित हो जाती हैं। एक कृत्रिम गर्भ में आठ दिनों तक इसको उगाया गया था, तो ये याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला यूपीआई एटीएम किस कंपनी ने लॉन्च किया?
हिताची जापान, भारत पे भारत, एप्पल अमेरिका या सैमसंग दक्षिण कोरिया। भारत का जो पहला यूपीआई पेमेंट है वो हिताची जापान द्वारा आरंभ किया गया था और ये भारत का पहला यूपीआई एटीएम लॉन्च है। इसका नाम है Hitachi money spot UPI ATM. ये जापान की एक हिताची कंपनी है जिसमें, जिसने भारत में अपना एक हिताची पेमेंट सर्विसेज को लॉन्च किया। तो याद रखिएगा, भारत का पहला यूपीआई जो एटीएम है पाँच सितंबर दो हज़ार बाईस तेईस को आरंभ किया और ये मुंबई में आरंभ किया। कहाँ पे आरंभ किया? मुंबई में। मुंबई का जो ग्लोबल फिनटेक फेस्ट है वहाँ पर ये आरंभ किया गया। किस कंपनी ने लॉन्च किया इसको? हिताची जापान कंपनी जो है उसने इसको लॉन्च किया। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र महासभा की अठहत्तरवीं बैठक कहाँ आयोजित हुई? Glasgow Scotland, New York America, Jakarta Indonesia, Copenhagen Denmark. ये आयोजित हुई थी अठहत्तरवीं बैठक न्यूयॉर्क में। न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय है और दुनिया के विभिन्न देशों के जो प्रतिनिधि हैं, युवाजन हैं, यूएन परिसर हैं, वो यहाँ पे आयोजित उपस्थित हुए थे। तो संयुक्त राष्ट्र जो महासभा है उसकी अठहत्तरवीं बैठक हुई। कहाँ पर हुई संयुक्त राष्ट्र महासभा की बैठक जो हुई थी वो हुई थी न्यूयॉर्क में। जो न्यू बैठक होती है वो न्यूयॉर्क में ही आयोजित होती है। संयुक्त राष्ट्र महासभा के जो, अगर आपसे पूछें कि संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष कौन हैं तो अब्दुल्ला शाहिद वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं। अब्दुल्ला शाहिद संयुक्त राष्ट्र सभा के महासभा के हैं। संयुक्त राष्ट्र महासभा के अब्दुल्ला शाहिद। एक सौ तिरानवे इसमें सदस्य देश हैं। इसकी आधिकारिक भाषाएं अंग्रेजी, चीनी, रूस, फ्रांसीसी, स्पेनी और अरबी। इसकी पाँच छः सॉरी अंग्रेजी, चीनी, रूसी, फ्रांसीसी, स्पेनी, अरबी इसकी छः जो है आधिकारिक भाषाएं। उसकी पहली महिला अध्यक्ष पूछे संयुक्त राष्ट्र महासभा की, तो संयुक्त राष्ट्र महासभा की पहली महिला अध्यक्ष थी विजया लक्ष्मी पंडित। कौन थी? विजया लक्ष्मी पंडित थी। फ्रेंड्स ये हमारी टेस्ट सीरीज़ है, आप देख सकते हैं इसकी हार्ड कॉपी और सॉफ्ट कॉपी दोनों उपलब्ध है। ये दोनों ही, ये जो दोनों बुकलेट जो है आपको तीन पीडीएफ या तीन हार्ड कॉपी के रूप में मिलेंगी। जो दस हज़ार एक सौ निन्यानवे की बुक एमसीक्यू की बुक है, ये दो बुकलेट के रूप में आपको मिलेंगी, मतलब दो बाइंडिंग बुकलेट आपके घर आएंगी। और ये जो है करंट अफेयर्स ये सॉफ्ट कॉपी के रूप में आपको मिलेगी, सॉरी ये अगर आप सॉफ्ट कॉपी में लेना चाहते हैं तो ये तीनों ही आपको सॉफ्ट कॉपी के रूप में मिलेंगी, और अगर हार्ड कॉपी में लेना चाहते हैं तो तीन आपको हार्ड कॉपी के रूप में मिलेंगी। ये जो है करंट अफेयर ये सिंगल बुकलेट आपको मिलेगी, और ये जो दस हज़ार एक सौ निन्यानवे है ये दो बुकलेट बाइंडिंग बुकलेट के आपके रूप आपको मिलेंगी, मतलब ये टोटल तीन बुकलेट रहेंगी जो आपके पास आएंगी। बहुत ही शानदार प्रश्न, प्रश्नों का लेवल आप देख रहे हैं किस तरह के प्रश्न मैंने कवर किए हैं। एक एक प्रश्न अपने आप में महत्वपूर्ण है जिसके आने की बहुत ज़्यादा संभावना है। आपको कुछ नहीं करना है, अगर आप सॉफ्ट कॉपी ले रहे हैं तो आपको प्रिंट निकलवा के अपने घर पे तैयारी करना है, अगर हार्ड कॉपी ले रहे हैं तो आपको बना बनाया मटेरियल मिलेगा घर पे, बस आपको उसकी प्रैक्टिस करना है, ज़्यादा से ज़्यादा लगाना है।
इसका जो शुरू के पचास लोगों को लगभग चालीस लोग हो चुके हैं। शुरू के पचास लोगों को हार्ड कॉपी का चार्ज तेरह सौ निन्यानवे है और सॉफ्ट कॉपी का चार्ज चार सौ निन्यानवे है। कुरियर अलग रहता है हार्ड कॉपी में। हार्ड और कॉपी में दोनों में मटेरियल एक सा ही है, बस सॉफ्ट कॉपी आपको पीडीएफ के रूप में मिल जाती है जिसका प्रिंट आप खुद निकलवा लेते हैं, और हार्ड कॉपी आपको बुक्स के रूप में आपके घर आती है। जो भी लोग इसको लेना चाहते हैं, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर ऊपर लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है six two six zero one nine zero nine double four. यहाँ पे आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। जो भी आपको लेना है, जैसे ही आप पेमेंट करेंगे तुरंत पीडीएफ आपको मिल जाएगी। नवीन डाटा सेट अति महत्वपूर्ण प्रश्नों की ये श्रृंखला है। ये पूरी टोटल तीन बुकलेट आपको दी जाती हैं। बहुत ही शानदार ये बुकलेट है। सभी को बोलूँगी सभी लोग इसको ज़रूर लगाइए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आपकी प्रैक्टिस हो सके। एक और बात, इसके साथ आपको एक व्हाट्सएप का ग्रुप भी मिलता है। ये व्हाट्सएप का ग्रुप एक पेड ग्रुप है, उन्हीं को मिलता है जो हमारे नोट्स लेते हैं। इसमें भी आपकी तैयारी कराई जाएगी। यहाँ भी आपको महत्वपूर्ण क्वेश्चन दिए जाते हैं। यहाँ भी आपको लगातार एग्जाम तक करंट से संबंधित और भी जो भी क्वेश्चन आता है, कंपनियों से संबंधित हर क्वेश्चन यहाँ दिया जाएगा। तो आप में से जो भी हमारी टेस्ट सीरीज लेना चाहते हैं आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। हार्ड लेना चाहते हैं तो हार्ड आपके घर में उपलब्ध हो जाएगी, सॉफ्ट आप लेना चाहते हैं तो सॉफ्ट आपके घर में उपलब्ध हो जाएगी। संयुक्त राष्ट्र महासभा का आंसर हो गया था। अब हम पढ़ते हैं, किस राज्य के सलेम जिले के साबूदाना उत्पाद को जीआई टैग मिला है? किस जिले के, किस राज्य के सलेम जिले को साबूदाना उत्पाद को जीआई टैग मिला है? छत्तीसगढ़ में तो सलेम है नहीं है, राजस्थान में भी नहीं है, हरियाणा में भी नहीं है। सलेम कहाँ में है? तमिलनाडु में है। तो सलेम तमिलनाडु में है, तो सलेम के ही साबूदाना उत्पाद को जीआई टैग मिला है। तो याद रखिएगा तमिलनाडु का सलेम जिला है, उस साबूदाना उत्पादन के लिए बहुत ज़्यादा प्रशंसनीय जिला माना जाता है, वहीं उसको ही जीआई टैग दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 में सबसे स्वच्छ हवा के लिए किस शहर ने शीर्ष स्थान हासिल किया? हमारा इंदौर। स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 में इंदौर जो है पहले स्थान पर आया है, दूसरे स्थान पर आया है आगरा। याद रखिएगा पहले स्थान पर कौन आया है? इंदौर आया है, दूसरे पे आगरा आया है और तीसरे पे ठाणे आया है। पहले पे क्या आया है? इंदौर, दूसरे पे क्या आया है? आगरा और तीसरे पे क्या आया है? ठाणे। तो याद रखिएगा स्वच्छ वायु सर्वेक्षण में कौन, और अगर जो तीन मिलियन प्लस शहर, मिलियन प्लस जो शहर थे उसमें 2022 में शीर्ष आया था लखनऊ, तो याद रखिए। और ये राष्ट्रीय स्वच्छ जो वायु कार्यक्रम है वो कब से आरंभ हुआ था? 2019 से आरंभ हुआ था।
अगला क्वेश्चन है, भारत के हर गांव और कस्बे को व्यापक स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान करने के लिए राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 2023 में किस अभियान को शुरू किया? आयुष्मान भव अभियान, चीयर फॉर इंडिया, संविधान को पढ़ो अभियान, मेरी माटी मेरा देश। तो आरंभ किया है आयुष्मान भव अभियान को। किसको आरंभ किया है? आयुष्मान भव अभियान को आरंभ किया। इसका क्या उद्देश्य है? हर गांव को व्यापक स्वास्थ्य सुविधाएं देना, आयुष्मान भव अभियान। और ये आरंभ किया था 14 सितंबर 2023 को। याद रखिएगा, आयुष्मान भव अभियान द्रौपदी मुर्मू ने आरंभ किया। व्यापक स्वास्थ्य सेवाएं गांव तक पहुंचाने के लिए इसको यह राष्ट्रव्यापी स्वास्थ्य सेवा पहल है। हर गांव को और कस्बे को स्वास्थ्य कवरेज ये प्रदान करेगी। चौदह सितंबर को नहीं, तेरह सितंबर को इसको आरंभ किया था। चौदह सितंबर को नहीं किया, तेरह सितंबर को इसको आरंभ किया था। गांधीनगर के राजभवन से इसको आरंभ किया गया। तो याद रखिएगा क्या उद्देश्य है, प्रत्येक गांव और कस्बे में स्वास्थ्य सुविधाओं की पूर्ति करना। अगला क्वेश्चन है, International Organisation of Legal Metrology certificate जारी करने वाला दुनिया का तेरहवां देश कौन सा बन गया है? हंगरी, तुर्की, कतर या भारत? ये बन गया है भारत। भारत दुनिया का तेरहवां देश बन गया है जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर International Organisation of Legal Metrology प्रमाण पत्र जारी करेगा। और ये घोषणा चौदह सितंबर को जो उपभोक्ता मामलों के मंत्रालय है उन्होंने की है। और ये भारत की जो मेट्रोलॉजिकल क्षमताएं, मतलब मौसम विज्ञानी क्षमताएं हैं, उनके महत्वपूर्ण क्षण को नियंत्रित करता है। आपको ये ध्यान रखना है कि ये सर्टिफिकेट जारी करने वाला दुनिया का भारत कौन सा देश बन गया है, ये भी याद रखिएगा कि ये कौन सा देश बन गया है, तेरहवां देश बन गया है। Organisation of Legal Metrology certificate जारी करने वाला कौन सा बन गया है, तेरहवां देश बन गया है, क्योंकि तेरहवां वाला भी आ, पूछा जा सकता है। भारतीय वायुसेना को किस देश से पहला C two ninety five transport aircraft मिला है? अमेरिका, फ्रांस, स्पेन या इजराइल? तो ये मिला है स्पेन से। भारतीय वायुसेना को पहला programme C two ninety five के रूप में मिला है, औपचारिक रूप से एयरफोर्स में शामिल करने का लिया है। ये विमान स्पेन से छः हज़ार आठ सौ चौवन किलोमीटर की दूरी करके 20 सितंबर को आया था और ये भारत के गुजरात के बड़ोदरा में आया था। क्या वो कहाँ आया था? बड़ोदरा में आया था। और कहाँ से आया था? ये स्पेन से आया था। तो ये सभी क्वेश्चन आप याद रखिएगा। कहाँ से लिया है? सी नाइन्टी नौ स्पेन से लिया है। वायुसेना प्रमुख जो मार्शल वी आर चौधरी हैं उनको तेरह सितंबर को C ninety two ninety five परिवहन विमानों में से, मतलब ये छप्पन मिलेंगे, इनमें से पहला विमान मिल गया है।
अगला है, भारत के बाहर दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा हिंदू मंदिर कहाँ पर बना है? न्यू जर्सी में, वाल बाला इंडोनेशिया में, टोरंटो या गोम्बक मलेशिया में। तो ये न्यूयॉर्क के टाइम्स स्क्वायर में लगभग नब्बे किलोमीटर दूर, वॉशिंगटन डीसी से भी दो सौ नवासी किलोमीटर दूर जो न्यू जर्सी है, वहाँ का एक छोटा सा रॉबिन्स विलेज टाउनशिप है। वहाँ पर B B A P S Swaminarayan Akshardham मंदिर को, ये भी याद रखिएगा मंदिर का नाम अक्षरधाम मंदिर को बारह हज़ार पाँच सौ से अधिक की वॉलंटियर्स द्वारा बनाया गया है। सबसे बड़ा जो हिंदू, ये दूसरा है न्यू जर्सी में, और सबसे बड़ा अंकोर वाट में है, कंबोडिया के अंकोर वाट में है, जो लगभग एक सौ जो लगभग एक सौ बासठ हेक्टेयर में फैला हुआ है। तो ये दूसरा सबसे बड़ा है, दूसरा वर्ड सबसे बड़ा न्यू जर्सी में है और पहला कहाँ पर है, पहला अंकोर वाट में है, तो याद रखिएगा। अगला है, किस देश के एपिरस में माउंट पिंडोस पर स्थित जागो चोकरिया को यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल किया? जागो रोचोरिया, जागो रोचरिया है, जागो रोचरिया याद रखिए कहाँ पर है ये, माउंट पिंडोस पर है, एपिरस में माउंट पिंडोस पर है ये, और जागरो चोरिया, और इसको यूनेस्को की विश्व विरासत में जोड़ा गया है। और एपिरस में माउंट पिंडोस पर एक गांव का एक समूह है जहाँ पर ये जागो रोचोरिया जाना जाता है, या इसको जागोरी का गांव भी बोल सकते हैं, जागोरी का गांव, जागोरी चोकरिया या जागोरी का गांव भी बोले जाता है। और यह क्या है महत्वपूर्ण निर्णय रियाद में जो विश्व धरोहर समिति का पैंतालीसवां सत्र हुआ था वहाँ पर ये लिया गया। और ये जो ये है जो जागो रोचरिया है ये कहाँ पर है, ग्रीस में है, याद रखिए कहाँ पर है, ग्रीस में है। ग्रीस का एक ये सांस्कृतिक क्षेत्र है और इसकी सांस्कृतिक विरासत का एक ये उत्कृष्ट उदाहरण है। जागोरो चोरिया गांव या जागोरियों का गांव इसको बोला जाता है, एक छोटे पत्थर का ये गांव है, तो ये याद रखिएगा कहाँ पर है ये जागो जागोरो चोरिया कहाँ पर है, यूनेस्को की विश्व विरासत में शामिल है, ये, ये ग्रीस में है। अगला क्वेश्चन है, भारत में फ्रांस के नए राजदूत कौन बने हैं? Philippe Ackermann, Eric Garcetti, Thierry Mathou या विसेंजी डी लूका कौन बने हैं वर्तमान में फ्रांस के नए राजदूत? अभी हाल ही में इसकी घोषणा की गई है।
थियरी माथव। कौन बने हैं? थियरी माथव। अभी अठारह सितंबर को ही भारत में फ्रांस के नए राजदूत को चुना गया है। और याद रखिएगा, भारत में फ्रांस के नए राजदूत कौन बने हैं? थियोरी माथव बने हैं। कौन बने हैं? Thierry Mathou. Friend, description box में आपको मेरे WhatsApp, Telegram, Facebook, Twitter, Insta का लिंक जो मिल जाएगा, ज्वाइन कर लीजिएगा। आकांक्षा उन्नीस सौ सत्तावन मेरी इंस्टाग्राम आईडी है। अगर आपने मुझे इंस्टा पर फॉलो नहीं किया है तो इंस्टा पर भी फॉलो कर लीजिएगा। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स से व्हाट्सएप, टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा। साथ में कमेंट बॉक्स में हमारे व्हाट्सएप चैनल की लिंक भी मिल जाएगी, उस पर भी आप जुड़ जाइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.